नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
एक्ट्रेस अंकिता लोखंडे ने हाल ही में अपनी प्रेग्नेंसी रूमर्स को लेकर बात की। उन्होंने इस तरह की खबरों को गलत बताया। अंकिता ने सोशल मीडिया पर बेबी बम्प के साथ वायरल हो रही फोटोज पर भी रिएक्ट किया। इसके अलावा एक्ट्रेस ने अपनी बेबी प्लानिंग को लेकर भी चर्चा की। दरअसल शादी के बाद से कई बार अंकिता के प्रेग्नेंट होने की खबरें आ चुकी है। हालांकि हर बार ये अफवाह ही साबित रही। एक इंटरव्यू के दौरान अंकिता से उनकी प्रेग्नेंसी रूमर्स को लेकर सवाल किया। इस पर उन्होंने कहा, मैं कोई पहली सेलिब्रिटी नहीं हूं जिसे अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में ऐसी बेबुनियाद खबरें सुनने को मिलती रहती है। यह हर सेलिब्रिटी के साथ होता है। उन्होंने आगे कहा, सबसे पहले जब आप सिंगल नहीं होते हैं तो आपसे लगातार सवाल किया जाता है कि आप शादी कब करेंगे। कयास लगाए जाते हैं कि शादी हो चुकी है या होने वाली है। इसके बाद जब आपकी शादी हो जाती है तो खबरें आती है कि आप प्रेग्नेंट हैं या आपको बच्चे नहीं हो रहे हैं। ये बातें लगातार आपसे पूछी और लिखी जाती है। कभी-कभी तो तलाक को लेकर भी आने लगती है कुछ खबरें। मुझे लगता है कि मीडिया में ये सब चलता रहता है। बेबी प्लानिंग के बारे में बात करते हुए अंकिता ने कहा, मैंने अभी तक कोई प्लानिंग नहीं की है। जब ऊपर वाले की मर्जी होती है तो वही होता है, चाहे फिर वो करियर हो, शादी हो या फिर बच्चे। जिसे जब आना होगा वो आ ही जाएगा, उसे कोई रोक नहीं सकता। बस उसमें भगवान की मर्जी होनी चाहिए।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।